हेलो बच्चा party, welcome back to the yet another session. आज की क्लास में हम लोग कंटिन्यू करने वाले हैं कोरिलेशन के एमसीक्यू, जहां पर मैं तुमको सेट सी होमवर्क में दे दिया था। तो अब सेट सी तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। मेरे को आंसर बताओगे? बताओ क्वेश्चन नंबर वन का आंसर क्या आया बच्चों? कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन कौन से मेथड से निकाले और आंसर क्या आया, दोनों बताना मेरे को। आंसर सी आया भैया, और कौन से मेथड से निकाले हो? डायरेक्ट मेथड से निकाले हैं भैया। ओके, डायरेक्ट मेथड से निकाले हैं और आंसर सी आ गया है। इजी, सबको आ गया? सबका आ गया बच्चों? इजी वन, यस भैया। चलो क्वेश्चन नंबर टू बताओ। टू का आंसर क्या है? कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन एक्स और वाई का बताना है। अगेन डायरेक्ट मेथड से यूज करके zero point six five five, okay zero point six five five, ठीक है। थर्ड बता दो, coefficient of correlation between age of husband and wife from the following data. Hmm, again B zero point nine eight. बेटा सेकंड का आंसर zero point six five five ही है, शायद कैलकुलेशन मिस्टेक हो आपसे शायद। चलो four, oh my god, formula n sigma x y minus sigma x into sigma y upon root over n sigma x square minus sigma x का whole square into n sigma y square minus sigma y का होल स्क्वायर, है ना? क्या ये फॉर्मूला है? अब इसमें एक चीज समझना, it was known that two pairs of observation twelve और इलेवन, सिक्स और एट रॉन्गली ले लिए हैं। अच्छा अच्छा अच्छा, गलत ले लिए, ठीक है। करेक्ट पेयर ऑफ ऑब्जर्वेशन जो है टेन नाइन एट और एट और टेन है, तो correct value of correlation coefficient क्या होगा? तो हमको सिग्मा की वैल्यूज पता है, हम उसमें से इनकरेक्ट वैल्यूज को माइनस करेंगे, करेक्ट वैल्यूज को ऐड कर देंगे। क्या हम यही करेंगे? और फिर हम फॉर्मूले में डाल देंगे। यस, तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन है, इसके ऊपर मैं डिस्कशन नहीं करूंगा, क्लियर कट डायरेक्ट क्वेश्चन है। फोर्थ का आंसर क्या है बस ये बता दो। सी आया भैया, okay. Fifth number question, according to size correlation coefficient, okay, size और डिफेक्टिव, साइज और डिफेक्टिव आइटम्स के बीच में कोरिलेशन कोएफिशिएंट बताना है। कितना आया बेटा? साइज और डिफेक्टिव्स के बीच में बताना है। जीरो पॉइंट जीरो सेवन बोल रहे बच्चे, ओके जीरो पॉइंट कैसे निकाले बताओ तो एक बार, बताओ तो कैसे निकाले एक बार, एक्सप्लेनेशन तो प्रॉपर।
डिफेक्टिव है 25 डिवाइडेड बाय 250 इंटू 100 और डिफेक्टिव आइटम्स को y मान लिया है, ठीक है। X किसको माने हो? तो x कौन है? अच्छा ठीक है, तो उस हिसाब से, उस हिसाब से मेरे को बताओ x क्या क्या है, ये x की वैल्यूज बोलो, x की वैल्यूज बोलो, अभी कैलकुलेट करते हैं दो मिनट में। X की वैल्यूज तुम ही लोग बताओगे, I am not going to tell. At least इस पॉइंट ऑफ टाइम पे तुमको क्वेश्चंस बनने चाहिए बेटा, एकदम तो फॉर्मूले में लड्डू नहीं खिला देगा। टेन, ट्वेल्व, फोर्टीन, सिक्सटीन और एटीन, और y की वैल्यू, Y की वैल्यू टेन, ट्वेंटी, फिफ्टीन, फिफ्टीन, थर्टीन पॉइंट थ्री थ्री। ओके, और फॉर्मूला कौन सा लगेगा? कार्ल पियर्सन लगेगा या स्पीयरमैन लगेगा? कार्ल पियर्सन या रैंक? यस, कार्ल पियर्सन लगेगा। तो बताओ कार्ल पियर्सन लगेगा, एन एक दो तीन चार पाँच, सिग्मा एक्स वाई की वैल्यू बताओ, सिग्मा एक्स वाई तुम लोग कैलकुलेट किए हो तो तुम लोग तुरंत बताओगे आंसर, है ना, ये है कैलकुलेट तो तुरंत बताओगे। Minus sigma x into sigma y, sigma x की वैल्यू अलग बताओ, सिग्मा वाई की वैल्यू अलग बताओ। Seventy into seventy three point three three upon root over n sigma x square, sigma x square minus sigma x का whole square, sorry sigma x square, sigma x square की वैल्यू कितनी है? वन जीरो टू जीरो। अच्छा, n sigma x square minus sigma x का whole square, n sigma y square, sigma y square की वैल्यू बताओ, One one two eight minus sigma Y का होल स्क्वायर। चलो अब देखते हैं इसको सॉल्व करके आंसर आ रहा है कि नहीं। If yes then we can say हाँ भाई तुम लोगों ने की नहीं है कुछ गड़बड़ी। Memory plus seventy into seventy three point three, sixteen point six seven, one zero two zero into five memory plus seventy into is equal to memory minus M R C का root one one two eight into five, sixteen point one nine three two, two twenty nine, zero point zero seven. Okay well done, well done. चलो, और ये मैं इसलिए किया, तुम लोग ऐसा सोचो कि भैया क्या आपको हमारे पर भरोसा नहीं है? नहीं, भरोसा की बात नहीं है, तुम लोगों का एग्जाम है, मेरे को पता है कि बुक में आंसर्स प्रोवाइडेड होते हैं, तो मैं बस रैंडम सैम्पलिंग करता हूँ, क्रॉस चेक कि तुम लोग जेन्युइनली सॉल्व कर रहे हो कि नहीं, ठीक है। तो ये तो मेरे को फटाफट से बताओ बच्चों, कोई अगर क्राइटेरिया था डाउट का तो वो क्वेश्चन नंबर फोर था और फाइव था, तो क्वेश्चन नंबर फोर और फाइव में कोई ऐसा बच्चा है जिसको डाउट आया हो फोर या फाइव नंबर क्वेश्चन में? देखो वन टू थ्री तो ईजी थे, फोर और फाइव नंबर क्वेश्चन थोड़े से अच्छे थे बोल सकते। साइज थे भैया, मैंने आइटम्स का कर दिया था। बेटा क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि हमको साइज लेना है और डिफेक्टिव्स लेना है, तो साइज तो अपन यहाँ से लेते हैं और उसका मिड वैल्यू निकाल लेते हैं क्योंकि कंटिन्यूअस सीरीज है, ठीक है। और यहाँ पर डिफेक्टिव आइटम्स दिए हुए हैं तो defective items number of items के बेसिस पे निकाल लेंगे, ठीक है। परसेंटेज बेटा कि ये कितना परसेंट डिफेक्टिव, ये मेरे पास टोटल आइटम है, टोटल सैंपल स्पेस है, उसका कितना परसेंट डिफेक्टिव है, टोटल का कितना परसेंट डिफेक्टिव है, ऐसे करके हम निकाल लेंगे कि टोटल का कितना परसेंटेज डेटा डिफेक्टिव है, ठीक है। तो जैसे 25 है, 250 टोटल है इंटू हंड्रेड, तो कितना परसेंट डिफेक्टिव है मिल जाएगा। वैसे यहाँ पर 70 है, टोटल 350 है, तो कितना परसेंट डिफेक्टिव है मिल जाएगा। वैसे यहाँ 60 है, टोटल 400 है, तो कितना परसेंट डिफेक्टिव है मिल जाएगा। 45 अपॉन थ्री हंड्रेड इंटू हंड्रेड कितना परसेंट डिफेक्टिव है मिल जाएगा। और 20 अपॉन वन फिफ्टी इंटू हंड्रेड कितना परसेंट डिफेक्टिव है मिल जाएगा, ठीक है। परसेंटेज बेटा इसलिए निकाल रहे हैं क्योंकि मेरे को ये जानना है, मेरे को ये नहीं जानना है कितने बल्ब डिफेक्टिव है, मेरे को ये जानना है कि टोटल डेटा, टोटल जब उस ग्रुप के अंदर जब मैन्युफैक्चरिंग होके बाहर निकलता है तो उसके कितने बल्ब्स डिफेक्टिव निकल जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मेरे को नंबर ऑफ आइटम्स को कंसिडर क्यों करना पड़ रहा है, क्योंकि ये मेरे टोटल आइटम्स है, इसके इतने परसेंटेज नंबर जो है वो डिफेक्टिव निकल रहे हैं इस ग्रुप के अंदर, तब जाके तो ये कंसिडर हो पाएगा ना पूरा, मतलब कंपेरेबल ग्राउंड जो हम लोग बोलते हैं ना वो इससे बन पाएगा, ठीक है।
ठीक है, आगे बढ़ू मैं क्वेश्चन नंबर 6 में। ये क्वेश्चन नंबर 4 भी बता दो। लो भाई लो, question number 4, sigma X Y is equal to 414, sigma X is equal to, देखो मैं तुम लोगों को एक बात क्लियर बता दे रहा हूँ बेटा, प्रोफेशनल एग्जाम हम लोग दे रहे हैं, वी कैन नॉट एक्सपेक्ट लाइक ये सेम चीज तो क्लास 11th में भी है ना स्टैटिस्टिक्स में, तो ये सब जो डायरेक्ट क्वेश्चन होते हैं वो उनके लिए हैं, हमको थोड़ा सा डिफिकल्टी लेवल बढ़ा के ही क्वेश्चंस को दिया जाएगा। डायरेक्टली अगर दे दें तो फिर तो कोई बात ही नहीं बनेगी ना। सिग्मा वाई 90 है, सिग्मा एक्स स्क्वायर 600 है, सिग्मा वाई स्क्वायर 300 है, नंबर ऑफ आइटम्स 30 है, और बोल रहे हैं कि हमने दो पेयर 12 11 6 8 रॉन्गली ले लिए और करेक्ट वैल्यूज है 10 9 और 8 10। लो ये डेटा है। Now you are going to help me, मतलब जिन बच्चों को बन गया है वो हेल्प करेंगे उन बच्चों की जिनको नहीं बना है, through me, I am the source. तो फटाफट से बताओ, पह-, ये क्वेश्चन देख के सबसे पहली चीज क्या समझ में आई? हाँ, कुछ तो भी रॉन्ग डेटा इसके अंदर घुस गया है। बोलो, सबसे पहले चीज यही समझ में आई क्या कि कुछ तो भी रॉन्ग डेटा इसके अंदर में घुस गया है। अब मेरे को क्या करना है, मेरे को करेक्ट डेटा इंसर्ट करना है। एक मिनट रुको, हम्म, यस बच्चों, करेक्ट डेटा मेरे को इंसर्ट करना है और करेक्ट डेटा इंसर्ट करने से मेरा कोरिलेशन आ जाएगा। क्लियर है सबको? तो पहला स्टेप आपको इस क्वेश्चन को देख के क्या समझ में आता है, क्या करना है फटाफट से बताओ, कहां कहां से ये रॉन्ग डेटा हटेगा और कैसे कैसे हटेगा ये बताओ। हर, हर, हर इसके अंदर मैं और इजी बना देता हूं, हर इसके अंदर ये एक्स है और ये वाई है। लो और इजी बता दिया। करेक्ट सिग्मास निकालना है तो चलो पहला सिग्मा निकाल लेते हैं हम, सिग्मा एक्स वाई 414 है, इसके अंदर क्या प्लस होगा और क्या माइनस होगा, इन दो ब्रैकेट्स को, इन चार ब्रैकेट्स को देख के बताओ क्या प्लस होगा और क्या माइनस होगा with bifurcation. Sigma X Y है मतलब एक्स इंटू वाई गलत डला हुआ है, तो एक्स इंटू वाई गलत को हटाना है, तो कैसे हटेगा एक्स इंटू वाई गलत? क्या मैं माइनस करूं 12 इंटू 11 को? हाँ भैया, बस 12 इंटू 11 को माइनस करूं और कुछ नहीं, हो गया।
यस, सिक्स इंटू एट को भी माइनस करो। क्यों? क्योंकि ये दोनों मल्टीप्लाई हुए हैं एक्स इंटू वाई और इसके अंदर जाके बैठे हैं गलत। अब सही वाले को प्लस कर दो भैया, तो प्लस करूंगा टेन इंटू नाइन अंदर होना चाहिए और एट इंटू टेन अंदर होना चाहिए। फटाफट से सारे बच्चे मेरे को करेक्ट सिग्मा एक्स वाई बता देंगे कितना आया। करेक्ट सिग्मा एक्स वाई कितना आया मेरे को दो मिनट में बताओ। Four hundred four, very good. चलो नेक्स्ट सिग्मा एक्स कितना है वन हंड्रेड ट्वेंटी। इसमें से क्या माइनस होगा और क्या प्लस होगा बताओ। फिर से ये चार ब्रैकेट्स को देखो, इसके अंदर सिग्मा एक्स मतलब एक्स की वैल्यूज गलत कौन सी कौन सी बैठी होगी, कौन सी कौन सी, ट्वेल्व, एक ट्वेल्व गलत बैठी होगी और एक सिक्स बैठी होगी, और कौन सी सही बैठनी चाहिए। देखो गलत वैल्यूज को मैंने हटा दिया है, अब सही वैल्यूज बताओ कौन सी होनी चाहिए। टेन होनी चाहिए और एट होनी चाहिए, वेरी गुड। तो बताओ करेक्ट सिग्मा एक्स कितना आ गया, वन ट्वेंटी आ गया, वन ट्वेंटी आ गया फिर से, अच्छा हाँ एटीन हो जाएगा। सिग्मा वाई नाइन्टी है तो इसको भी ऐसे ही करेंगे, सिग्मा वाई नाइन्टी है, इसमें से इनकरेक्ट नाइन क्या है, इलेवन, सॉरी इनकरेक्ट वाई है इलेवन और एट, और करेक्ट क्या है नाइन और टेन, नाइन और टेन। तो बताओ करेक्ट वाई कितना आ गया, अट्ठारह और उन्नीस, अच्छा हाँ ये भी नाइन्टी आ जाएगा फिर से, ओके। तो ये मेरा करेक्ट आ गया, ये मेरा करेक्ट आ गया, ये मेरा करेक्ट आ गया, ओके। नंबर ऑफ टर्म्स क्या सेम रहने वाला है, फटाफट से बताओ, नंबर ऑफ टर्म्स सेम रहने वाला है बच्चों बोलो, बताओ बच्चों, नंबर ऑफ टर्म्स थर्टी है तो क्या वो सेम रहने वाला है या इसमें भी कुछ चेंजेस आएंगे? बेटा जितने टर्म गलत डले हैं उतने ही टर्म सही डलेंगे, तो कोई चेंज इसमें नहीं आएगा ना बच्चा, ओके। चलो एक्स स्क्वायर को पकड़ो छह सौ, सिग्मा एक्स स्क्वायर छह सौ, इसमें से माइनस होगा दो बार और प्लस होगा दो बार, क्या क्या, एक्स स्क्वायर, तो गलत एक्स स्क्वायर माइनस करो, ये देखो ट्वेल्व का स्क्वायर और सिक्स का स्क्वायर, गलत एक्स स्क्वायर को अपन माइनस करेंगे और सही एक्स स्क्वायर को प्लस कर देंगे। सही एक्स स्क्वायर टेन का स्क्वायर और एट का स्क्वायर। वैसी सिग्मा वाई स्क्वायर दिया हुआ है मेरे को थ्री हंड्रेड, तो इसके अंदर से हम गलत वाई स्क्वायर्स को हटा देंगे और सही वाई स्क्वायर्स को ऐड कर देंगे। गलत वाई स्क्वायर है इलेवन का स्क्वायर और एट का स्क्वायर, और सही वाई स्क्वायर क्या है नाइन और टेन का स्क्वायर। ये है मेरे सही वाई स्क्वायर्स। तो चलो बताओ कितना आ रहा है, फटाफट से सारे बच्चे मेरे को बताएंगे सिग्मा एक्स स्क्वायर और सिग्मा वाई स्क्वायर का कितना आ रहा है सही वाला, बताओ भाई।
मेरे को ना तुम लोग क्लास में कैलकुलेटर उठाने का मौका ही मत दिए करो। You need to make it super fast. चलो भाई चलो भैया, हम नहीं बता पा रहे हैं, चलो ठीक है हम ही बता देते हैं। सिक्स का स्क्वायर, टेन का स्क्वायर, एट का स्क्वायर, six hundred, five hundred eighty four, two hundred ninety six. बस मेमोरी प्लस मेमोरी माइनस के लिए। अब इसको फॉर्मूले में डाल दो और निकाल दो answer. N sigma X Y minus sigma X into sigma Y one twenty ninety upon root over N sigma X square sigma X square five eighty four minus sigma X का whole square N sigma Y square sigma Y square two ninety six minus sigma Y का होल स्क्वायर। तो just we need to solve this. तो हो जाएगा thirty into four zero four memory plus one twenty into ninety memory minus M R C, तो ये हो जाएगा वन थ्री टू जीरो। क्या हो जाएगा बच्चों? One three two zero divided by thirty into five eighty four memory plus one twenty is equal to memory minus M R C root fifty five point eight five into two ninety six into thirty memory plus ninety का square memory minus M R C का रूट twenty seven point nine two eight four. अब इसको हम सॉल्व कर देंगे फिफ्टी फाइव पॉइंट एट फाइव, तो ये आ रहा है one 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 five six zero, तो ये आ रहा है कुछ जीरो पॉइंट एट फाइव अप्रोक्सीमेट। कितना आ रहा है? जीरो पॉइंट एट फाइव अप्रोक्सीमेटली, मतलब वही एट फोर सिक्स तो एट फाइव। क्लियर सबको? तो इस हिसाब से इसका आंसर जीरो पॉइंट एट फोर सिक्स, हाँ एट फोर सिक्स ही आ रहा था तो मैं उसको राउंड ऑफ कर दिया एट फाइव। क्लियर है? बताओ ना, इजी था क्या? इस वाले पोर्शन को देखो क्या किए हम, नेगेटिव जो गलत वैल्यू थी उसको हटाते गए और जो पॉजिटिव वैल्यू थी उसको डालते गए। इससे ज्यादा कुछ किया हमने नहीं, इससे ज्यादा हमने कुछ किया नहीं, कोई मुद्दा ही नहीं है इससे ज्यादा करने। ओके भैया चलो बेटा चलो, नेक्स्ट सिक्स नंबर क्वेश्चन का आंसर बता देंगे बच्चे फटाफट से, दो सेकंड के अंदर सिक्स वाले क्वेश्चन का आंसर मेरे को बता दो।
डी भैया डी, डी आंसर। ओके चलो, इस पे कोई किसी को कोई डाउट है? इस वाले क्वेश्चन पे किसी को कोई भी डाउट है क्या भैया? एक बार बता दो भैया। ओके चलो कोई दिक्कत नहीं बेटा, मैं बता दूंगा। मेरे लिए सबसे इंपॉर्टेंट ये था कि तुम ट्राई किए हो, this is the best part for me. For two variable x और y, it is known that covariance of x y 8 है। डेटा लिख लेता हूं ना मैं। फिर बोल रहे हैं आर इज इक्वल टू मतलब 0.4 दिया हुआ है मेरे को, कोरिलेशन वेरिएंस ऑफ एक्स 16 दिया हुआ है। तो मेरे को बताओ पक्का पक्का ये फॉर्मूला देख के समझ में आ रहा है कि एसडी निकालना पड़ेगा। तो एसडी ऑफ एक्स क्या हो जाएगा? एसडी ऑफ एक्स क्या हो जाएगा? 4 हो जाएगा, है ना? बोलो, ऐसे निकाल लियो, यूज आएगा तो ठीक है, नहीं आएगा तो कोई बात नहीं। Sum of square of deviation of y from its mean 250, okay sigma छोटा y दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है? 250। क्वेश्चन निकालने क्या बोलने वाला है, क्वेश्चन पढ़ा ही नहीं हूं। Number of observation for the bivariate data, अच्छा मतलब नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस बताना है हमको डेटा के अंदर कितना था। हम्म, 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 हम्म। नहीं ये क्वेश्चन तो कराने लायक है भाई, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, कराने लायक है, नया वेराइटी है। चलो आर का फॉर्मूला क्या होता है? यही होता है क्या? यस भैया, देखो मेरे को डेटा दिया हुआ है 0.4 आर का, कोवेरियंस 8 दिया हुआ है, एस डी ऑफ एक्स 4 है और एस डी ऑफ वाई मुझे नहीं पता। तो क्या मैं एस डी ऑफ वाई यहां से निकाल सकता हूँ? 2 डिवाइडेड बाय 0.4, तो ये आ रहा है मेरा S D of Y 5। Clear है सबको? इतना क्लियर है सबको? तो फटाफट से एक बार हाँ बोल देंगे तो फिर मैं आगे बढ़ूंगा, नहीं तो आज हम यहीं रुक जा रहे हैं। क्या यहां तक सबको क्लियर है? ओके चलो नेक्स्ट, मेरे को ये बताओ बच्चों, एस डी ऑफ वाई का फॉर्मूला क्या होता है? रूट ओवर सिग्मा छोटा वाई स्क्वायर अपॉन एन, यही होता है ना, जहां पर वाई इज इक्वल टू होता है एक्स माइनस बार एक्स, यही होता है ना फॉर्मूला, डायरेक्ट मेथड। एक बार हाँ बोल दो, डायरेक्ट मेथड का फॉर्मूला यही होता है ना एस डी का। यस, तो यहां पर देखो मेरे को S D of Y question में दिया हुआ है 5, मेरे को सिग्मा वाई स्क्वायर क्वेश्चन में दिया हुआ है 250 अपॉन नंबर ऑफ टर्म्स ही तो मेरे को निकालने हैं। तो देखो बोथ साइड स्क्वायरिंग कर देंगे, मतलब सिंपल शब्दों में हम लोग रूट को इधर से इधर लाते हैं, एक ही बात है। तो हो जाएगा 25 और इधर से रूट हट जाएगा, तो ये हो जाएगा n is equal to 250 upon 25, तो n is nothing but 10।
लो जी, एन की वैल्यू टेन आ गई। Is it clear to you all? अब तुम लोग बोलोगे भैया बायवेरिएट डेटा का मेरे को नंबर ऑफ टर्म्स, तो बेटा बायवेरिएट डेटा में एक्स और वाई के नंबर ऑफ टर्म्स तो सेम ही होते हैं ना। एक्स और वाई के नंबर ऑफ टर्म्स सेम हुए होंगे तभी तो कोरिलेशन निकला होगा। एक्स में बीस डेटा, वाई में दस डेटा, ऐसे में कोरिलेशन नहीं निकलता है। ठीक है, चलो इसको नोट डाउन कर लो फास्ट। ठीक है बच्चा पार्टी, हो गया नोट। फिर से ध्यान में रखना, मेरे को क्वेश्चन में कोवेरियंस गिवन था, रिले कोरिलेशन गिवन था, वेरिएंस ऑफ एक्स गिवन था, जिससे मैंने एसडी निकाल लिया बहुत आसानी से रूट निकाल के। ठीक है, और मेरे को सिग्मा वाई गिवन था क्वेश्चन में, छोटा वाई ना, छोटा वाई का मतलब तुम लोगों को पता है एक्स माइनस बार एक्स। तो मैंने सबसे पहले कोवेरियंस वाला मतलब कोरिलेशन वाला फॉर्मूला लगाया जिसमें कोवेरियंस यूज होता है। ठीक है, और उससे मेरे को एस डी ऑफ फाइव बड़ी आसानी से मिल गया। ये वाला हम लोग बहुत बार कर चुके हैं। इसके बाद मेरे को ध्यान में आया मेरे पास एस डी का फॉर्मूला है, मेरे को एन निकालना था, टारगेट याद रखो मेरे को नंबर ऑफ टर्म्स निकालने थे, तो कोई ऐसा फॉर्मूला यूज करना था जिसमें मेरे गिवन डेटा यूज हो जाए और नंबर ऑफ टर्म्स भी आ रहा हो एट अ सेम टाइम। तो मेरे को स्टैंडर्ड डेविएशन का डायरेक्ट मेथड का फॉर्मूला याद आ गया, सिग्मा छोटा Y square upon number of terms. तो मैं क्या किया, सिग्मा छोटा वाई स्क्वायर मेरे को गिवन था डाल दिया, एस डी ऑफ वाई डाल दिया और मैंने इसको सॉल्व कर दिया नॉर्मली, तो N is equal to ten आ गया मेरा। क्लियर है सबको? यस भैया। चलो रैंक कोरिलेशन बता दो, सेवेंथ का आंसर। सेवेंथ का आंसर रैंक कोरिलेशन कितना आया? डी 0.57, सारे बच्चे वही आंसर दे रहे हैं, ठीक है। चलो एट्थ का बताओ, बोटेनी और zoology serial number, marks in botany, marks in zoology, rank correlation बताओ। रैंक कोरिलेशन सी भैया, C, okay. Next rank correlation, again rank correlation बताओ कितना आया, कितना आया? वही वही क्वेश्चन रिपीट हो रहा है बार बार। डी भैया। कॉन्करेंट डेविएशन बताओ, कॉन्करेंट डेविएशन बताइए। इजीएस्ट क्वेश्चन लगा होगा तुम लोगों को ये, हैं? सब अलग अलग आंसर कैसे दे रहे हो? एट फाइव सेवन यानी कि eight six seven eight eight nine, C है बेटा इसका आंसर, सी है, सी है इसका आंसर बेटा। जीरो पॉइंट सेवन एट तो ऑप्शन में ही नहीं है, ठीक है। चलो फिर से कॉन्करेंट डेविएशन इलेवेंथ का आंसर बताओ, कॉन्करेंट डेविएशन इलेवन का आंसर ए। इसके बाद से आई थिंक रिग्रेशन चालू हो गया है, इसके बाद से रिग्रेशन है, ठीक है। तो ये हम लोग रिग्रेशन पढ़ने के बाद डील करेंगे। एक बार यहाँ पर आ जाओ फटाफट से, फिर से हम लोग एमसीक्यू की एक और सेट को सॉल्व करने वाले हैं यहाँ पर। चलो रेडी हो? मेजोरिटी क्वेश्चन ऑलरेडी डन है इसमें।
मेजॉरिटी क्वेश्चन ऑलरेडी डन है अगर तुम लोग देखोगे तो। चलो, bivariate data are the data collected for, bivariate data किस चीज के लिए करेक्ट होता है? दो वेरिएबल, मोर देन दो variable, two variable simultaneously, two variable at different point of time. उसी क्वेश्चन को घुमा के दिया है, उसी क्वेश्चन को जो पहले कर चुके घुमा के दिया है। साइमल्टेनियसली का मतलब क्या होता है? साइमल्टेनियसली का मतलब क्या होता है? साइड बाय साइड कलेक्ट करना दो वेरिएबल्स को, साइड बाय साइड मतलब सेम टाइम। यस, उसी क्वेश्चन को घुमा के दिया है सी। सिंपल कोरिलेशन को हम क्या बोलते हैं? लीनियर, नॉन लीनियर, बोथ और none of this. Simple correlation को क्या बोलते हैं? लीनियर, नॉन लीनियर, बोथ और none of this. Linear correlation simple होता है क्योंकि नॉन लीनियर सिंपल नहीं होता है। चलो थर्ड बताओ, बोल रहा है if high values of one tend to low values of other then they are said to be negative, inverse, both और नन ऑफ दिस। बोल रहा है एक हाई तो एक लो, इसको नेगेटिव बोलते हैं अपन कि इसको इनवर्स बोलते हैं अपन, कि बोथ बोलते हैं कि नन ऑफ दीज बोलते हैं? बताओ बच्चों, मेरे को एक बात बताओ, नेगेटिव और इनवर्स का मतलब सेम होता है क्या? सबसे पहले मेरे को यही बताओ, नेगेटिव रिलेशनशिप का मतलब एक दूसरे से दूर भागना, इनवर्स का मतलब भी होता है एक दूसरे से दूर भागना, तो क्या दोनों का मीनिंग ही सेम है? हाँ, तो इसलिए इसका आंसर सी होगा। कोरिलेशन को मैं पॉजिटिव कब बोल सकता हूँ ये बताओ, when I can say that correlation is positive. बताओ, the values of the two variables एक वन डायरेक्शन, अपोजिट डायरेक्शन, ये तो हो ही नहीं सकता, पिछले क्वेश्चन का आंसर है ये। When the value of two variable would not change और नन ऑफ दीज, तो कोरिलेशन को पॉजिटिव कब बोलूंगा? वन डायरेक्शन, जब दोनों एक साथ हाथ में हाथ रख के एक रास्ते पे चलेंगे तो हम उसको क्या बोलेंगे? पॉजिटिव कोरिलेशन। ये आंसर। चलो रिलेशनशिप वाला क्वेश्चन मेरे को पर्सनल फेवरेट है, पता है मेरा क्वेश्चन। बताओ, age of application for life insurance and premium of life insurance क्या है? पॉजिटिवली है, नेगेटिवली है, जीरो है, नन ऑफ दीज है। देखो जीरो तो है ही नहीं क्योंकि दोनों का रिश्ता तो है, तो पॉजिटिव या नेगेटिव में से कोई एक बताओ। Age of applicants of life insurance and premium, तुम लोग को पता है? तुम लोग को पता है जितने ओल्ड एज लोग होते हैं उतना ज्यादा उनसे लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम लिया जाता है। क्यों? क्योंकि उतनी ज्यादा प्रोबेबिलिटी है कि इन लोगों को लाइफ इंश्योरेंस का प्री, वो, वो क्लेम देना पड़ेगा।
ठीक है, और तुम लोग जितने ज्यादा जवान हो, तुम जितने ज्यादा यंग एज के हो, उतना तुमसे कम प्रीमियम लिया जाता है। क्यों? क्योंकि प्रोबेबिलिटी कम है कि तुम्हारे साथ कुछ कंटिजेंसी होगी, तुम्हारे साथ कुछ मिस हैपनिंग होगी, तो इसलिए तुमसे कम प्रीमियम चार्ज किया जाता है। तुम पूछना कोई इंश्योरेंस वाला तुम्हारे पहचान का होगा तो, कि ज्यादा एजेड लोग रहते हैं उनको इंश्योरेंस प्रीमियम ज्यादा देना पड़ता है अगर तुम वो पॉलिसी ले रहे हो। क्यों? क्योंकि उनको बहुत सारी डिसीजेस हो सकती है, तो वो मे बी हेल्थ इंश्योरेंस ले रहे हो, ठीक है, और उस डिसीज के वजह से उन लोगों को लाइफ की भी थ्रेट हो सकती है, तो लाइफ इंश्योरेंस ले रहे हो। भाई सबसे बड़ा मुद्दा ये है कि अगर तुमको कोई सीवियर डिसीज है तुमको लाइफ इंश्योरेंस मिलेगा ही नहीं। ये बात पता है तुम लोगों को? अगर तुम्हारे को कोई सीवियर डिसीज है तुमको लाइफ इंश्योरेंस नहीं मिलेगा। हाँ, तो इसीलिए दोनों के बीच का पॉजिटिव रिलेशन है, जितनी ज्यादा एज होगी उतना ज्यादा प्रीमियम का अमाउंट पे करना होगा, ठीक है, ए आंसर। चलो सिक्स वाला बताओ, sale of cold drink and day का टेम्परेचर, जितना ज्यादा टेम्परेचर उतना ज्यादा कोल्ड ड्रिंक बिकेगी, बोलो, है ना, जितना ज्यादा टेम्परेचर उतनी ज्यादा कोल्ड ड्रिंक बिकेगी। बी आंसर, ये नहीं होना चाहिए। लेकिन age of husband and wife, age of husband and wife positive negative zero none, husband और वाइफ, भाई ये तो तुम कुछ भी छोड़ दो, age of me and you बता दो, मेरे और तुम्हारी एज का कोरिलेशन क्या है? पॉजिटिव ही होगा, दोनों की एज बढ़ेगी, कम तो होती नहीं है। ऐसा थोड़ी होता है कि एक ऊपर जाएगा एक नीचे जाएगा, दोनों की एज हर साल बढ़ती है तो कोरिलेशन तो है, हर साल इंक्रीज होती है, ठीक है, हर साल इंक्रीज होती है। और तुम लोग सोचो कि भैया रिलेशन कैसे बना इसमें, तो याद कर लो, पापा बेटे का रिलेशन बनाए थे रेशियो प्रोपोर्शन चैप्टर में, पापा बेटे के एज का रिलेशन बनाए थे, बनाए थे ना कि 10 साल पहले 2 टाइम्स था, 10 साल बाद 4 टाइम्स हो गया। हाँ, तो रिलेशन बन सकता है, रिलेशन बन सकता है, पर कौन सा रिलेशन? पॉजिटिव, क्योंकि दोनों बढ़ेगी कम नहीं होगी, ठीक है। चलो एट्थ बताओ, whether may be the value of R positive और नेगेटिव इट्स स्क्वायर विल बी। मेरे को बताओ आर की वैल्यू पॉजिटिव है नेगेटिव हो, उसका स्क्वायर क्या होगा? उसका स्क्वायर हमेशा पॉजिटिव होगा। तुम नेगेटिव नंबर ले लो या तुम पॉजिटिव नंबर ले लो, उसका स्क्वायर हमेशा पॉजिटिव आता है, उसका स्क्वायर हमेशा पॉजिटिव आता है। वैल्यू ऑफ कोरिलेशन कोएफिशिएंट किसके बीच में लाई करती है? माइनस वन से plus one. What are the limits of correlation coefficient including the limits? Y is equal to A plus B, को, को, कोरिलेशन कोएफिशिएंट क्या होगा? Minus one plus one according to the condition, b is greater than zero less than zero. Scatter diagram काहे में हेल्प करता है? नेचर बताने में। Scatter diagram consider for measuring, क्या मेजर करने के लिए स्कैटर डायग्राम को कंसिडर कर सकते हैं? Linear relationship, curvilinear, neither, both. बताओ, पिछली की पिछली क्लास का क्वेश्चन है ये। स्कैटर डायग्राम किस चीज को मेजर करने के लिए बताया जाता है? बहुत बेटा, लीनियर, कर्वी लीनियर दोनों होता है इसमें, भूलो मत, शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस मत करवाओ।
फोर्टीन बताओ, बोल रहा है if plotted point in scatter diagram lie from upper left to lower right, correlation क्या है? नेगेटिव। रिपीटेड क्वेश्चन है क्या? फिफ्टीन नंबर, फिफ्टीन नंबर रिपीटेड है क्या? कैलकुलेट कर लो। को कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन एक्स और वाई के बीच में zero point eight, zero point two eight है, इज इक्वल टू कोवेरियंस है seven point six upon variance of X nine है, मतलब एस डी थ्री होगा, तो एस डी ऑफ वाई कितना आ जाएगा? कैलकुलेट कर लो, एक मिनट लगेगा। Point two eight into eight four, nine point zero four seven six one, यानी कि नाइन पॉइंट जीरो फाइव। इजी, फटाफट से बताओ, इजी। अब ऐसे लग रहा है स्पीड कॉन्फिडेंस दोनों बढ़ रहा होगा। कोरिलेशन के एमसीक्यू में तुम्हारा स्पीड और कॉन्फिडेंस दोनों कंपाउंडिंग स्पीड से बढ़ रहा होगा। यस भैया बताओ, टू वेरिएबल एक्स और Y, covariance variance of X and variance of Y ये है, तो बताओ कोवेरियंस फोर्टी फोर, टू फिफ्टी सिक्स का रूट कितना होता है, मैं बार बार भूल जाता हूँ, सोलह कितना हो जाएगा, sixteen into four, sixty four, forty divided by sixty four, zero point six two five. Repeated question है, रिपीटेड क्वेश्चन है, बी आंसर है। Clear, repeated. Okay, seventeen number लड्डू पिछले क्लास में किए थे, पिछले क्लास का क्वेश्चन है, repeated question. Very good, minus one भैया, मतलब मजाक मत करो आप हम लोग के साथ। ठीक है भाई, ये बताओ एटीन नंबर क्वेश्चन बताओ। कोवेरियंस यू और वी का दिया हुआ है, एस डी स्क्वायर दिया हुआ है यू का, एस डी स्क्वायर दिया हुआ है वाई का। देन, अ, ये बताओ कोरिलेशन बताओ यू और वी के बीच में क्या है बच्चों इसका आंसर। कोवेरियंस दिया हुआ है, S D of U, S D of V चाहिए। एस डी ऑफ यू कितना आएगा, एस डी ऑफ यू कितना आएगा ये बताओ, आंसर नहीं, एस डी ऑफ यू बताओ। चलो बताओ बच्चों। हम्म, टू पॉइंट वन टू आ रहा है, छोड़ो मेरी उम्मीद खत्म तुम लोग से। नहीं भैया ऐसे मत बोलो प्लीज भैया, नहीं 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 नहीं, तुम इतना देर लगाते हो। Four point nine seven, zero point six zero three, B आ गया आंसर, बी आ गया ना आंसर। बस ये ध्यान में रखना, तुमको स्क्वायर्स दिए हुए थे, क्या दिए थे? स्क्वायर। मेरे को स्क्वायर थोड़ी चाहिए, मेरे को स्क्वायर नहीं चाहिए है भैया, मेरे को एस डी चाहिए, एस डी ऑफ यू। तो ये हो जाएगा root over four point five, S D of V ये हो जाएगा रूट ओवर फाइव पॉइंट फाइव। तब फिर एस डी आएगा ओरिजिनल टू पॉइंट वन टू, टू पॉइंट थ्री फोर। ठीक है, बस इस चीज का ध्यान रखना एंड दैट्स इट। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नाइनटीन नंबर क्वेश्चन सारे बच्चे बताएंगे। ओहो, कोरिलेशन कोएफिशिएंट बताओ, जल्दी बताओ। Expecting you already solve the sheets. Maximum value of rank correlation कितनी हो सकती है? Plus one. Sum of difference of rank कितना हो सकता है? जीरो। जीरो होता है ना sum of difference of rank. हम्म, चलो next twenty two. For a group of eight students, sum of square of difference in the rank for the marks one minus six into sigma d square upon n cube minus n. कितना आया बताओ, कितना आएगा? सिक्स इंटू फिफ्टी, थ्री हंड्रेड, पाँच सौ चार, zero point four zero, zero point four zero four seven six कुछ कुछ आ रहा है, तो जीरो पॉइंट फोर जीरो। क्लियर? बोलो भैया ये जीरो कैसे होगा बेटा? ट्वेंटी वन क्वेश्चन, एक रैंडम एग्जांपल लेते हैं। चलो हम लोग एक रैंडम एग्जांपल ले लेते हैं, मान लो टू वन थ्री फोर फाइव, ठीक है, वन थ्री फाइव टू फोर। चलो डिफरेंस निकालो, डी निकालो, R one minus R two कितना आ रहा है ये? One minus two minus two two one. बताओ कितना आएगा इसका सम, सम ऑफ डी कितना आएगा ये बताओ। हम लोग सम ऑफ डी स्क्वायर निकालते हैं, मैं तुमसे सम ऑफ डी पूछ रहा हूँ। One plus one two, और टू टू फोर हो जाएगा। फोर और माइनस फोर कितना हो जाएगा? ज़ीरो। और तुम किसी भी रैंडम क्वेश्चन में ट्राई कर लो, सिग्मा डी हमेशा ज़ीरो आता है, इसलिए हम लोग सिग्मा डी स्क्वायर निकालते हैं। पॉइंट ये है, तुम लोग को कभी ये चीज ध्यान में इसलिए नहीं रही क्योंकि जब भी मैं सॉल्विंग करा रहा था मैं तुम लोग को बोल रहा था डी का साइन इग्नोर कर देना। क्यों इग्नोर कर देना? क्योंकि at the end of the day D से मेरे को कोई काम ही नहीं है, मेरे को तो डी स्क्वायर से लेना देना है, तो इसलिए मैं तुम लोगों को इग्नोर करवा दे रहा था डी साइन, साइन लेना, इसलिए तुम लोग इसको कभी नोटिस नहीं किए होगे। तो आज नोटिस कर लिए तो 21 क्वेश्चन का ये प्रूफ है। चलो 23 नंबर क्वेश्चन बताओ, कल किए थे, कल किए थे ना same question solve, minus one by three, same question solve किए थे। चलो हो गया, 23 क्वेश्चन थे बस इस सेट के अंदर। तो इसके साथ मैं बोल सकता हूँ कोरिलेशन की all the variety of questions हमने कवर कर लिए हैं। इसी के दायरे के अंदर क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसी के आसपास के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। कोरिलेशन के क्या बोलते हैं, जितने भी एमसीक्यू के क्वेश्चन हम लोग वैरायटी कर सकते थे हमने किए, और मुझे लगता है एक अच्छे अमाउंट की स्पीड हम लोगों ने मेंटेन की है सॉल्यूशन के दौरान पे। और उसके अलावा हम लोगों का क्या बोलते हैं कोरिलेशन का जो जितना भी पोर्शन हो सकता था वो सब पूरा हो गया। इसके अलावा मैं अगर कुछ क्वेश्चन कराना चाहूँ तो मैं प्रोबेबल एरर के ऊपर क्वेश्चन कराऊँगा डेफिनेटली, और स्टैंडर्ड एरर के ऊपर, ठीक है। फिर इसके बाद अब रिग्रेशन में भी कोरिलेशन का कॉम्बो आएगा, ये चीज ध्यान में रखना कि रिग्रेशन में भी कोरिलेशन आएगा। जैसे कोरिलेशन में स्टैंडर्ड डेविएशन मीन वीन सब आ गए ना, वैसे यहाँ पर भी कोरिलेशन जो पड़े वो रिग्रेशन में आएगा। नेक्स्ट क्लास हम लोग रिग्रेशन स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। सबको क्लियर है? बोलो बच्चों। ओके भैया, चलो God bless you, take care and bye bye.